हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study by Suman पे। तो current affairs की क्लास में हम 300 क्वेश्चन कर चुके थे, जिसमें से अब आपका 400 क्वेश्चन बचा है, ठीक है ना। तो 700 दो, दोनों मिला के आपका 700 क्वेश्चन हमें करना है, टारगेट हमारा यही है, ठीक है ना। 700 प्रश्नों का हम प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें से 300 प्रश्न के प्रैक्टिस हो चुके हैं, 400 बचे हैं। तो आज की क्लास हम शुरुआत करते हैं। डेली आठ बजे सुबह आठ ए एम पे ये क्लास चलती है, ठीक है। इस क्लास को ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले तो आप क्या करेंगे, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि जितनी भी क्लासेस आती हैं उसकी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचनी चाहिए। इसके अलावा अपने साथियों को शेयर करके उन्हें भी इस चैनल से जोड़ लीजिएगा, ठीक है ना। तो फटाफट अपने जितने भी आपके कांटेक्ट में हैं उनको शेयर कर दीजिए और उन्हें भी बुला लीजिए इस क्लास में, ठीक है ना। चलिए आज की शुरुआत करते हैं तीन सौ एक से। तो तीन सौ एक प्रश्न है, हम यहाँ से एक मान के चलेंगे। पहला प्रश्न है, fifty fourth international film festival of India I F F I दो हज़ार तेईस में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो ये बोला है फिफ्टी यानी चौवनवा इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया 2023 में सर्वश्रेष्ठ फिल्म के लिए गोल्डन पीकॉक पुरस्कार किसे मिला है? एंडलेस बॉर्डर्स को, पार्टी ऑफ फूल्स को, कांतारा या फिर ब्लागास लेशंस को। तो यहाँ पे बात करें तो पहला आपका सही हो जाएगा, एंडलेस बॉर्डर्स को गोल्डन पीकॉक पुरस्कार मिला है I F I 2023 में, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय पैरा खिलाड़ी को एशिया सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया है? भारतीय पैरा खिलाड़ी को एशिया सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट पुरस्कार दिया गया है। देवेंद्र झाझरिया, शीतल देवी, प्रमोद भगत या अवनी लेखरा। तो ये शीतल देवी को मिला है पैरा खिलाड़ी, ठीक है, ये क्या है? पैरा खिलाड़ी हैं। एशिया का सर्वश्रेष्ठ युवा एथलीट पुरस्कार इन्हें दिया गया है शीतल देवी को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरहवीं सीनियर पुरुष, तेरहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियन 2023, ठीक है ना, पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किससे आ, किसने जीता है? उत्तर प्रदेश ने, पंजाब, मध्य प्रदेश या फिर बिहार ने? तो तेरहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? पंजाब राज्य ने जीता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा tiger reserve Birangana Durgavati tiger reserve किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व ये कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? ये किया जाएगा आपका कहाँ पर? मध्य प्रदेश में, ठीक है ना, मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, देश का पहला टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस, ठीक है ना, पहला है देश का टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस किस राज्य में बनाया जाएगा? उत्तर प्रदेश राज्य में, बिहार में या फिर उत्तराखंड या नई दिल्ली में? तो ये बनाया जाएगा आपका उत्तर प्रदेश राज्य में टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाया जाएगा, ठीक है ना, ये देश का पहला होगा। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा अम्मा बैंक योजना शुरू किया जाएगा? तो अम्मा बैंक योजना ओडिशा राज्य के द्वारा, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक, तो ये उड़ीसा राज्य के द्वारा अम्मा बैंक योजना शुरू की गई है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, U N H C R, U N H C R Nansen, क्या है? नानसेन शरणार्थी पुरस्कार, नानसेन शरणार्थी पुरस्कार 2023 किसे दिया गया है? अजीम अली को, अकीला आसिफी, कलाम आज़ाद या अब्दुल्लाही मायर को? तो ये अब्दुल्लाही मायर को U N H C R Nansen शरणार्थी पुरस्कार 2023 दिया गया है अब्दुल्लाही मायर को। सातवीं मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल, ठीक है ना, सातवीं मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है? चाहे किया जाएगा चंडीगढ़, पुणे, विशाखापत्तनम, भोपाल। तो ये किया जाएगा कहाँ पर? चंडीगढ़ में, ठीक है ना, चंडीगढ़ में सातवें मिलिट्री लिटरेचर फेस्टिवल 2023 का आयोजन किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्र अल पफरा, ठीक है ना, अल धपरा या फप क्या है, अल पफरा परियोजना का उद्घाटन किया है, ठीक है ना। एक मिनट, अल धपरा या पपरा ऐसा कुछ है, ठीक है। अल धपरा परियोजना का उद्घाटन किया आ, किया है। तो दुनिया का सबसे बड़ा एकल साइट सौर ऊर्जा, ठीक है ना, ये आ, इसका उद्घाटन <coughs> किसने किया है? इराक ने, कतर, संयुक्त राज्य, संयुक्त अरब अमीरात या फिर जॉर्डन। तो ये संयुक्त अरब अमीरात ने किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में एंड्री परियोज एंड्री राजोएलिना एंड्री राजोएलिना किस द्वीपीय देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो एंड्री राजोएलिना ये मेडागास्कर के राष्ट्रपति बने हैं, न्यूजीलैंड के बने हैं, जापान के बने हैं या फिर मालदीव के। तो ये मेडागास्कर के बने हैं। एंड्री राजोएलिना राष्ट्रपति बने हैं मेडागास्कर के। अगला है फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड 2023 में बेस्ट सीरीज का अवार्ड किसने जीता है? स्कूप ने, ट्रायल बाय फायर ने, जुबली ने या the great weddings of Mutre ने। तो ये जो जीता है, ये जीता है स्कूप ने। फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड 2023 का बेस्ट सीरीज किसने जीता है? स्कूप ने जीता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी की गई बेसिक एनिमल हस्बेंड्री सेटिस जो है स्टैटिस, ठीक है ना, तो ये 2023 रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? तो basic animal husbandry statistics report के अनुसार भारत का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? उत्तर प्रदेश राज्य है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाली जात्रा महोत्सव का संबंध किस राज्य से है? आंध्र प्रदेश राज्य से, तेलंगाना राज्य से, उड़ीसा या फिर केरल राज्य से। तो जात्रा बाली जात्रा महोत्सव ये संबंधित है आपका ये संबंधित है हमारा किससे? तो ये उड़ीसा राज्य से संबंधित है बाली यात्रा महोत्सव। अगला है प्रणाम, ठीक है, प्रणाम माय फादर, ठीक है, Pranam my father a daughter remembers book किसके द्वारा लिखी गई है? तो Pranam my father a daughter remembers book Sharmida Sharmishtha Mukherjee के द्वारा लिखी गई है। विवेक मुखर्जी, राम सक्सेना, <coughs> बिहान मुखर्जी, तो ये विवेक मुखर्जी के द्वारा लिखी गई है Pranam my father a daughter remembers, ठीक है, विवेक मुखर्जी की है। अगला क्वेश्चन है दक्षिण पूर्वी एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया की पहली डार्क स्काई रिजर्व सेंचुरी किस राज्य में खोली जाएगी? तो डार्क स्काई रिजर्व सेंचुरी ये दक्षिण पूर्व एशिया की पहली डार्क स्काई रिजर्व सेंचुरी होगी। यह किस राज्य में खोली जाएगी? तो नई दिल्ली, लद्दाख, केरल या फिर पुडुचेरी में। तो ये खोली जाएगी आपकी कहाँ पर? लद्दाख में, ठीक है, लद्दाख में खोली जाएगी। अगला क्वेश्चन है दुनिया का आठवां अजूबा अंकोर वाट मंदिर किस देश में स्थित है? तो ये कंबोडिया में स्थित है, ठीक है, कंबोडिया में स्थित है अंकोर वाट। अगला क्वेश्चन है हाल ही में मैरियम, ठीक है, मैरियम वेबस्टर, मैरियम वेबस्टर डिक्शनरी का word of the year for 2023 किसे चुना गया है? तो मैरियम वेबस्टर डिक्शनरी का word of the year for 2023 authentic artificial intelligence ने जीता है या फिर डीप फेक ने या मशीन लर्निंग ने, किसने जीता है? तो ये जो है आर्टी क्या नाम है आपका, ये जीता है ऑथेंटिक ने, ठीक है ना, ऑथेंटिक ने जीता है। अगला क्वेश्चन है खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर का नाम क्या है? खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर प्रतिभा, उज्ज्वला, ज्योति या फिर अग्नि, तो ये उज्ज्वला था, ठीक है ना। अगला अगला क्वेश्चन है नवा राष्ट्रीय स्तरीय प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास नवा राष्ट्रीय स्तरीय प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास नेट पोल रेक्स, ठीक है, नेट पोल रेक्स आई एक्स, ठीक है ना, कहाँ आयोजित किया गया है? दिल्ली में, गुजरात में, कर्नाटक में या फिर बिहार में? तो ये आपका नवा राष्ट्रीय स्तरीय प्रदूषण प्रतिक्रिया अभ्यास जिसे नेट पोलरेक्स कहते हैं, तो ये आपका कहाँ पर आयोजित किया गया है? ये किया गया आपका गुजरात राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पद्मश्री प्राप्त करने वाले जवेरी लाल दलपतराम मेहता, जवेरी लाल दलपतराम मेहता का निधन हो गया। इनका संबंध किस खेल से था, किस क्षेत्र <coughs> सॉरी <coughs> किस क्षेत्र से था? खेल, पत्रकारिता, शास्त्रीय गायन या फिर नृत्य से? तो ये संबंधित थे आपके पत्रकारिता से। तो पत्रकारिता से संबंधित थे जवेरी लाल दलपत राम मेहता, इनका निधन हो गया है और इन्हें पद्मश्री मिला था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बुकर पुरस्कार 2023 से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया है? पाल बेटी को, डेमोन जी, पॉल लिंच को या फिर गीतांजलि श्री को? तो ये डेमोन जी को, ठीक है, डेमो सॉरी पॉल लिंच को, पॉल लिंच को बुकर पुरस्कार दिया गया है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, कोप ट्वेंटी एट सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कनाडा में, संयुक्त राज्य, संयुक्त अरब अमीरात, दक्षिण अफ्रीका या फिर मोरक्को? तो संयुक्त अरब अमीरात में कोप ट्वेंटी एट, ठीक है ना, कोप ट्वेंटी एट का आयोजन किया जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में केंद्र सरकार ने Ayushman Bharat Bharat health and wellness centre का नाम बदलकर क्या रखा है? तो आयुष्मान कवच, आयुष्मान आरोग्य मंदिर, आयुष्मान क्लिनिक या आयुष्मान सूत्र? तो ये आयुष्मान आरोग्य क्लिनिक ना, आरोग्य मंदिर नाम रखा गया है। Ayushman Bharat health and wellness centre का नाम बदलकर क्या रखा गया है? आयुष्मान आरोग्य मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत द्वारा जारी वैक्सीन मोबेला, ठीक है ना, क्या है मोबेला, किस बीमारी से संबंधित है? कोविड नाइन्टीन से, खसरा और रुबेला से, पीलिया से या फिर टीबी से? तो ये संबंधित है आपका खसरा खसरा और रुबेला से संबंधित है आपका मोबला, ठीक है, मावेला वैक्सीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Abu Dhabi F one grand prix, ठीक है, Abu Dhabi F one grand prix 2023 का खिताब का विजेता कौन रहा है? Logan Sargeant, Max Verstappen, Daniel Ricciardo या फिर लैंडो नॉरिस? तो ये मैक्स वेरस्टपन थे, ठीक है ना। कौन? Max Verstappen. Abu Dhabi F one grand prix 2023 का विजेता मैक्स वेरस्टपन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनीस भानवाला, ठीक है, अनीस भानवाला का संबंध किस खेल से है? कुश्ती से, कुश्ती से, निशानेबाजी से, तीरंदाजी या फिर तैराकी से? तो ये किससे संबंधित है? अनीस भानवाला कुश्ती से संबंधित है, ठीक है ना। डेविस कप 2023 का खिताब किस देश ने अपने नाम किया है? तो डेविस कप 2023 का खिताब ये जीता है किसने? इटली ने, स्पेन ने, ऑस्ट्रेलिया या फिर चीन ने? तो ये जीता है आपके इटली ने। डेविस कप 2023 का खिताब <clears throat> इटली ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वांगला महोत्सव भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो वांगला महोत्सव आपका असम राज्य से संबंधित है, मेघालय से संबंधित है, मणिपुर से या फिर मिजोरम से? तो ये मेघालय राज्य से संबंधित है आपका वांगला महोत्सव। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है गुरु नानक देव, गुरु नानक देव जी का जन्म किस वर्ष हुआ था? पंद्रह सौ उनसठ, पंद्रह सौ उनहत्तर, सोलह सौ उनहत्तर, चौदह सौ उनहत्तर या फिर सत्रह सौ उनहत्तर में? तो गुरु नानक देव का जन्म <clears throat> हुआ था आपका चौदह सौ उनहत्तर में, ठीक है ना। फोर्टीन सिक्सटी नाइन में गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है world six red women snooker championship, ठीक है, world six red women snooker championship का खिताब किस खिलाड़ी ने अपने नाम किया है? विद्या पिल्लई ने, रेन इस, रेन इवांस एम एम बी ई या फिर करेन कोर या स्टेसी हिलियार्ड ने? किसने अपने नाम किया है? तो ये विद्या पिल्लई ने अपने नाम किया है six red women snooker championship का खिताब, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रहवीं सूर्य किरण युद्ध अभ्यास 2023, ठीक है ना, इसका आयोजन भारत और किस देश के बीच हुआ है? तो ये बांग्लादेश, बांग्लादेश, भूटान, वियतनाम या नेपाल। तो सूर्य जो है, सूर्य किरण युद्ध अभ्यास ये होता है आपका नेपाल के साथ, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना द्वारा ऑपरेशन सोलंकी, ठीक है ना, ऑपरेशन सोलंकी किस राज्य में चलाया गया? भारतीय सेना के द्वारा ये चलाया गया ऑपरेशन सोलंकी राजस्थान, जम्मू कश्मीर, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश। तो ये चलाया गया है आपका जम्मू कश्मीर में operation Solanki, Jammu Kashmir. Next question है, हाल ही में वर्ष 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन आईएसओ का अध्यक्ष किसे चुना गया है? चीन को, इंडोनेशिया को, भारत को या फिर ब्राजील को? तो भारत को चुना गया है 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन का अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत हाल ही में राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार 2023 किस क्षेत्र में प्रदान किए गए हैं? तो पशुधन और डेयरी में, कबड्डी, भोजन और फार्मास्यूटिक और चित्रकारी। तो ये जो है आपका पशुधन और डेयरी में राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार 2023 दिया गया है पशुधन और डेयरी के क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक नागरिक सम्मान, ठीक है, या फिर पुरस्कार कह सकते हैं, पाकिस्तान के सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान ए पाकिस्तान किस आ, किसे सम्मानित किया गया है निशान ए पाकिस्तान से? नरेंद्र मोदी को, सोनिया गांधी, डॉक्टर सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन या फारूक अब्दुल्ला को। तो इसका जो आंसर हो जाएगा आपका डॉक्टर सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन, ठीक है ना, डॉक्टर सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन को निशान ए पाकिस्तान से सम्मानित किया है। पाकिस्तान का यह सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, केंद्रीय आयुर्वेद विज्ञान अनुसंधान परिषद CCRAS ने आयुर्वेद में अनुसंधान को बढ़ावा देने के लिए कौन सी पहल की शुरुआत की है? तो केंद्रीय आयुर्वेद विज्ञान अनुसंधान परिषद ने आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल शुरू किया है। आयुर्वेद ज्ञान नेचुरल पहल, आयुर्वेद ज्ञान, आयुर्वेद नैपुण्य पहल या फिर आयुर्वेद गेन नैपुण्य पहल। तो जो इसकी शुरुआत है आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संविधान भारत में सर्वोच्च संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 25 नवंबर, 26 नवंबर, 27 नवंबर या फिर 28 नवंबर। तो ये जो है संविधान दिवस मनाया जाता है 26 नवंबर को, क्योंकि 26 नवंबर को ही संविधान को अंगीकृत किया गया था, 26 नवंबर 1900, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा हॉट कुकड़ मील योजना, ठीक है ना, हॉट हॉट कुकड़ मिल योजना शुरू की गई है किस सरकार के द्वारा? उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, केरल, तमिलनाडु या उत्तराखंड। तो हॉट कुकड़ मील योजना शुरू किया गया है ये जो है आपका उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा शुरू किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एसोकम, ठीक है ना, A S S O C H A M द्वारा best employer in diversity and inclusive award से सम्मान से किस महारत्न कंपनी को सम्मानित किया गया है? तो ये रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड को, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड को, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड या फिर कोल इंडिया लिमिटेड को। तो ये सम्मानित किया गया है रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड को, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है चौवनवे, ठीक है ना, फोर्टी फिफ्टी फोर भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में फिल्म ने, किस फिल्म ने seventy five creative minds of tomorrow श्रेणी में श्रेष्ठ लघु फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो पचहत्तर क्रिएटिव माइंड्स ऑफ टुमारो श्रेणी में श्रेष्ठ लघु फिल्म का पुरस्कार ऑड ने जीता है, पहाड़ी ने जीता है, घर घर ने जीता है या फिर झाड़ू ने? तो ये जीता है ऑड ने, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, मीरा जन्मोत्सव, मीरा जन्म उत्सव की पाँच सौ पच्चीस पाँच सौ पच्चीसवीं जयंती पर कितने रुपए का सिक्का जारी किया गया है? सौ रुपये का, दो सौ पचपन, दो सौ पच्चीस रुपये का, पाँच सौ पच्चीस रुपये का। तो ये जो है मीराबाई जन्म उत्सव की पाँच सौ पच्चीसवीं जयंती पर पाँच सौ पच्चीस रुपये की जो है रुपये का सिक्का जारी किया गया है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, बीबीसी द्वारा बीबीसी द्वारा जारी की गई बीबीसी हंड्रेड वुमेन्स लिस्ट में कितनी भारतीय महिला शामिल हैं? तो बीबीसी हंड्रेड वुमेन लिस्ट में एक महिला, दो महिला, तीन महिला, चार महिला, इसमें शामिल है कितनी महिलाएँ? तो इसमें जो है चार महिलाएँ शामिल है बीबीसी हंड्रेड वुमेन्स लिस्ट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय हिंसा उन्मूलन, महिला हिंसा उन्मूलन दिवस 24 नवंबर को, 25 नवंबर, 26 नवंबर या फिर 27 नवंबर को मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है हर साल 25 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय महिला हिंसा उन्मूलन दिवस 25 नवंबर को। अगला क्वेश्चन है, पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स, ठीक है, पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स का आयोजन कहाँ किया जाएगा? नई दिल्ली में, मध्य प्रदेश, केरल या फिर गोवा में? तो ये नई दिल्ली में किया जाएगा आपका पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स का आयोजन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में second C I I India Nordic Baltic business conclave, ठीक है, क्या है? दूसरी C I I India Nordic Balt Baltic business conclave 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो फिनलैंड, स्विट्जर स्वीडन में, डेनमार्क में या फिर भारत में? तो India Nordic Baltic business conclave 2023 का आयोजन ये किया गया है आपका भारत में, ठीक है ना, भारत में किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने चौदहवीं इमिशन गैप रिपोर्ट 2023 जारी की है? तो चौदहवीं इमिशन गैप रिपोर्ट 2023 ये जारी किया है संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने, ठीक है ना, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने जारी किया है। अगला क्वेश्चन है, चर्चित लैंगलैंड्स, ठीक है, लैंगलैंड्स कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो लैंगलैंड्स कार्यक्रम ये संबंधित है गणित से, विज्ञान, रसायन विज्ञान या भौतिक से। तो ये गणित गणित से संबंधित है लैंगलैंड्स कार्यक्रम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, विश्व विरासत सप्ताह कब मनाया जाता है? तो विश्व विरासत सप्ताह उन्नीस से उन्नीस नवंबर से पच्चीस नवंबर तक, अठारह नवंबर से 24 नवंबर तक, 10 नवंबर से 15 नवंबर तक, 18 नवंबर से 24 नवंबर, 16 नवंबर से 22 नवंबर। तो ये जो है आपका 19 नवंबर से 25 नवंबर तक मनाया जाता है विश्व विरासत सप्ताह दिवस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में doctor Pritam Singh transformation leader award से सम्मानित किया गया है, ठीक है ना। तो doctor Pritam Singh transformation leader award से किसे सम्मानित किया गया है? सी राजकुमार को, जयंत मालाकार, महेंद्र मिश्रा या ओपी कोहली को। तो ये सी राजकुमार को doctor Pritam Singh transformation leader award से सम्मानित किया गया है, सी राजकुमार को। लास्ट क्वेश्चन है, दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर भारत के किस राज्य में बनाया गया है? तेलंगाना राज्य, उड़ीसा राज्य, उत्तर प्रदेश, केरल या फिर तमिलनाडु। तो ये तेलंगाना राज्य में बनाया गया है आपका भारत दुनिया का पहला थ्री डी प्रिंटेड मंदिर, ठीक है ना। तो आज के करंट के currentaffair की क्लास आपकी यहीं पे समाप्त होती है। चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर comment में छोड़ा करें। आपको कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ क्लास को share कीजिए और अपने साथियों को share करके उन्हें भी इस चैनल से जोड़ लीजिएगा और आप subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे, ठीक है ना। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।